लंबे समय की चुनावी कभायत के बाद कॉंग्रेस का रास्टी अध्यक चुने जाने के बाद पहली बार कॉंग्रेस के रास्टी अध्यक चुने गए मलिकारजुन खडगे ने अपना पद्भार समाला इस पूरे मौके पर राहुल गांदी, सोनिया गांदी, प्रियंका गांदी समेत तमाम कॉंग्रिस के बड़े नेता उपस्तित रहे भारत جडो यातरा की शुरुआत के बाद से ऐसा पहला मौका है जब राहुल गांधी भारत जोड़ो यातरा छोड़ करके और इस कारिकर्म में सम्मिलित होने के लिए आये थे इस मौके पर कॉंग्रेस पार्टी की अंतरिम अध्यक्ष रही सोनिया गांधी ने कहा कि खड़गे को अध्यक्ष पत की कमान सौप करके वो राहत महसूस कर रही है उनके सिर से एक बड़ा बोच उतर गया है उन्हेंने कहा कि मैं नए पार्टी अध्यक्ष खड़गे जी को बधाई देती हूँ सबसे अधिक संतोस इस बात का है कि जिने अध्यक्ष चुना गया है वे एक अनुभवी और धर्ती से जुड़े हुए नेता हैं एक साधारन कारेकरता के रूप में काम करते हुए अपनी महनत और समर्पन से इस उचाई तक पहुँचे हैं सोनिया ने अपने कारेकाल के लिए कांग्रेस नेताओं और कारेकरताओं का धन्यवाद भी किया इस मौके पर सोनिया गांधी ने सभी को संबोधित करते हुए जो बात कही वो आप एक बार सुनते चलिए नाव निर्वाचित कांग्रेस अध्याक्ष मलेकारजुन खारगेजी कांग्रेस कर्यसमीती के सदास्य प्रदेश कांग्रेस अध्याक्ष कांग्रेस विधायक दलो के नेता चुनाव प्रदिकारन के अध्याक्ष मदुसूदन मिस्ट्वी जी यहां उपस्तित पार्टी के सभी वरिष्ट नेता भेनों और भायों सबसे पहले मैं हमारे नए पार्टी अध्याक्ष खारगे जी को हृदे से बधाई देटी हूँ अभी मेरे बारे में जो भवनाय द्याक्ष की गई है उसका मैं सम्मान करती हूँ और आप सब के प्रटी अभार द्याक्ष करती हूँ मैं बहुत प्रसान हूँ साच कहूं तो बड़ी राहत महसूस कर रहे हूँ सबसे अधिक संतोष इस बार का है कि अपने अपने विवेक से जिने अध्याक्ष चुना है वे एक अनुबही नेता है दर्ती से जुड़े हुए नेता है एक साधारन कार्यकर्ता के रूप में काम करते हुए अपनी निष्टा से, अपनी महेनत से अपनी लगन से और अपने समर्पन से इस उचाई तक पहुचे है मुझे पूरा विश्वास है कि उनसे पूरी पार्टी को एक प्रिर्णा मिलेगी एक संदेश मिलेगा और उनके नित्रित्व में कांग्रेस लगतार मजबूत होगी मैंने अभी अभी कहा कि मैं रहत महसूस कर रही हूँ मैं इसे स्पाष्ट करना चाहती हूँ रहत इसलिए कि आपने इतने बर्षों तक मुझे जो प्यार और सम्मान दिया है यह मेरे लिए इस तरह से गौरव की बात है कि उसका ऐसास मुझे अपने जीवन की आखिरी सास तक रहेगा लेकिन यह सम्मान एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी बीठी मुझसे अपनी शम्ता और योग्यता के अनुसार चितना बन परा उतना किया आज मैं इस दैट्व से मुक्त हो जाओंगी यह भार मेरे सीर से उतर जाएगा इसलिए स्वभाविक रूप से मुझे राहत का एसास हो रहा मैं अब साबको भी दिल से धन्यवाद देती हूं कि आपने हमेशा अपना सैयोग और समातन मुझे दिया अग यह जिम्मेदारी करगेजी के उपर आ गई दे परिवारतन संसार का नियम है यह परिवारतन जीवन के हर छेत्र में होता रहा है और होता रहेगा ठीक उसी तरह से जिस तरह से जीवन के हर छेत्र में नए नए चुनोट्या आती रहती है आज हमारी पार्टी के सामने भी बहुत सारी चुनोट्या है सबसे बड़ी चुनोट्य यह है कि आज देश के सामने लोग तंत्रिक मूल्यों के लिए जैसा संकत पैदा हुआ है उसका मुखाबला हम सफलता पूर्वत कैसे करें आपने जिस तरह लोग तंत्रिक तरीके से कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव में अपना नया अध्यक्ष चुना है मुझे विश्वास है कि उसी तरह पार्टी के सभी कर्यकर्टा और नेटा आपस में मिल जुल कर एक ऐसी शक्ती बनेंगे जो हमारे महान देश के सामने उपस्तित समस्याव का सफलता पूर्वक सामना कर सके कांग्रिस के सामने पहले भी बड़े बड़े संकत आये हैं लेकिन पार्टी ने सभी हार कभी हार नहीं माने हमें अब भी पूरे संकल्प के साथ पूरी मजबूती के साथ पूरी एक तक के साथ आगे बढ़ना है और सफल होना है आज इस विशेश अफसर पर मैं बस यहीं चंद शब्द कहना चाहती थी अंत में मैं सबको अपने लगतार सहयोग के लिए एक बार फिर धन्यवाद देती हूँ और इस अफसर पर पार्टी के चुनाव प्रडिकारन के अध्यात्र मिस्तिजी को भी खासतोर से धन्यवाद देती हूँ कि उन्होंने और उनके सहयोगियोंने पार्टी के यह चुनाव बहुत अच्छी थर संपन कराए है मैं मलिकारजुन खारगे जी का नए अध्याक्ष के रूप में स्वागत करते हूए अपनी बात समक्त करती हूँ धन्यवाद जय हिंद झाल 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 झाल